Hello friends, welcome to Kidsstudycorner. आज हम करने वाले हैं क्लास थ्री का चैप्टर नंबर वन है हमारा ये English का Pinocchio. इसकी रीडिंग करेंगे सिंपली और देखेंगे इस चैप्टर के अंदर क्या होने वाला है। फर्स्ट जो थिंग हमें देखने को मिल रही है इस चैप्टर के अंदर वो है वार्म अप। वार्म अप में क्या बताया हुआ है, इस चैप्टर का जो है बेस बनाया जाता है, ठीक है। बेस में क्या होता है वो चीज़ इसमें हम देखेंगे। सबसे पहले यहाँ पे है गैपेटो, जिनको शॉर्ट में बोलते हैं हम Gap, was a carpenter. Okay, was means था, ए मीन्स एक, कारपेंटर यानी कि कारपेंटर था, एक बढ़ई था, हिंदी में बढ़ई बोलते हैं कारपेंटर को। He made wooden toys. He made वो बनाता था, क्या बनाता था? Wooden toys. वुडन का मतलब क्या होता है? वुडन मीन्स होता है लकड़ी, और लकड़ी के खिलौने, टॉयज बनाता था। ही मेड वुडन टॉयज, वो लकड़ी के खिलौने बनाता था। अब जो गैप्टो है वो गैपेटो कौन है? वो है गैप, ये है, ठीक है। और ये क्या बनाते हैं? ये लकड़ी के खिलौने बनाते हैं, जैसे कि हम इस पिक्चर में देख पा रहे हैं कि वो यहाँ पे क्या कर रहे हैं। He made wooden toys. Okay, one day, एक दिन, a strange thing happened. One day, एक दिन, अ स्ट्रेंज थिंग हैपेंड, एक स्ट्रेंज थिंग यानी कि एक अजीब सी चीज हुई। क्या हुई? He made a wooden puppet. He made, उन्होंने बनाया, अ वुडन पपेट, उन्होंने एक वुडन पपेट बनाया, ठीक है। पपेट क्या होता है? जो हमारे टॉयज वगैरह होते हैं ना, खेलने वाले जो होते हैं, जैसे कि कठपुतली या फिर कोई पुतली बनाना, कठपुतली बनाना, कोई खिलौना बनाना, ठीक है, तो उसको हम बोलते हैं puppet. As soon as he had finished, as soon as जितनी ही जल्दी या जैसे ही, he had finished वो फिनिश्ड करने लगे, उसको जैसे ही वो ख़त्म करने लगे, तब पपेट केम अलाइव। जो पपेट था, जो कठपुतली थी, यानी कि इसको जो है जो पपेट्स होते हैं इनको हम कठपुतली बोलते हैं या फिर पुतली भी बोल सकते हैं या किसी चीज़ का ढांचा बोल सकते हैं, ठीक है। वो क्या हुआ? वो केम अलाइव, वो जीवित हो गई, ठीक है। It began to dance and sing. It began, उसने शुरू कर दिया क्या? टू डांस, नाचना, एंड सिंग, और उसने गाना शुरू कर दिया। अब इसके अंदर जो है कुछ क्वेश्चंस पूछे हुए हैं। Do you think Gap was happy, sad और सरप्राइज्ड? तुम क्या सोचते हो कि गैप क्या थे, गैप कैसे थे वहां पर? गैपेटो जो थे, जिनको शॉर्ट में हम गैप बोलते हैं, वो क्या थे? वो खुश थे, वो सैड थे और सरप्राइज थे। ये सब चीज़ें देख करके कि उन्होंने कोई एक पपेट बनाया है और वो जो पपेट है वो अलाइव हो गया, यानी कि वो जीवित हो गया, तो इस चीज़ से वो क्या होंगे, आप क्या सोचते हो? और नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपसे पूछ रहे हैं वो क्या है? You have a choice, आपके पास में चॉइस है। One of your toys can come to life, जो आपके कोई भी टॉयज है, किसी भी टॉयज में आपके में लाइफ आ जाए। Which one would you choose? आपका जो टॉयज है उनमें से आप कौन सा टॉयज चाहोगे कि उसके अंदर लाइफ आ जाए। अब चैप्टर को हम आगे रीड करते हैं। अब इसके अंदर क्या दिया हुआ है ब्रीफली इसको हम रीड करेंगे, ठीक है। Read to find out what happened. अब क्या है? Read to find out what happened. अब क्या हुआ इसके लिए हमें इस चैप्टर को रीड करना है।
स्टार्ट करते हैं। This is a miracle. Miracle का मतलब क्या होता है? मेरिकल का मतलब होता है कोई भी जादू हो जाना, ठीक है। मेरिकल मीन्स जादू हो जाना, मेरिकल मीन्स जादू हो जाना। ये चीज़ याद रखिएगा क्योंकि छोटे छोटे से हमारे ये जो वर्ड्स होते हैं ना, आ, इन, ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं, ठीक है। तो मेरिकल मीन्स क्या होता है? जादू हो जाना या फिर चमत्कार हो जाना। He said, उन्होंने कहा, I shall call you Pinocchio, ठीक है। आई शैल, आई शैल यानी कि मैं तुम्हें बुलाऊंगा या मैं तुम्हें पुकारूंगा। कॉल मीन्स क्या होता है? कॉल मीन्स होता है बुलाना या फिर पुकारना। यू तुम्हें, Pinocchio, मैं तुम्हें Pinocchio या फिर, अम, मैं तुम्हें ये Pinocchio कह करके पुकारूंगा, उन्होंने ऐसा कहा। You will be my son, तुम मेरे बेटे होगे, ठीक है। You will be my son, तुम मेरे बेटे होगे। The next day, अगले दिन, गैप सेड, गैप ने कहा। गैप कौन थे? जो टॉयज बनाते थे, जो कारपेंटर थे ना, जो बड़े थे, वो गैप थे। तो उन्होंने क्या कहा? उन्होंने कहा you must go to school, तुम्हें स्कूल जरूर जाना चाहिए, ठीक है, तुम्हें स्कूल जाना चाहिए। किसने कहा? गैप ने कहा। किससे कहा था? पपेट से, जिनका नाम उन्होंने क्या रखा था? Pinocchio, राइट। नो, नहीं, आई वुडंट, मैं नहीं जाना चाहता। सेड Pinocchio, Pinocchio ने कहा। वेरी रूडली, रूडली मतलब क्या होता है? इल मैनर्ड में, यानी कि अच्छा व्यवहार नहीं, उसने रूडली, उसने बुरे तरीके से उनसे ये चीज कही। क्या चीज कही? कि मुझे स्कूल नहीं जाना है, मैं स्कूल नहीं जाना चाहता हूँ, ठीक है। उसने रूडली ये वाली बात कही कि मुझे स्कूल नहीं जाना है, मैं स्कूल नहीं जाना चाहता हूँ। रूडली उसने ये वाली चीज कही। You must go to school, तुम्हें जरूर स्कूल जाना है। रिपीटेड गैप, गैप ने जो है रिपीट करा, रिपीट करा यानी कि और गैप ने ये वाली बात दोहराई। एंड और सेंट Pinocchio टू स्कूल, और सेंट भेज दिया Pinocchio को टू स्कूल, Pinocchio को स्कूल यानी कि विद्यालय भेज दिया। Pinocchio left his house, Pinocchio ने उसका घर छोड़ा। And wandered here and there, wandered का मतलब क्या होता है? वॉक्ड एमलेसली, यानी कि इधर उधर कहीं पर भी घूमते रहना। उसको कहाँ जाना था? उसको स्कूल जाना था, बट वो स्कूल नहीं गया, वो इधर उधर कहीं पर भी भटकता रहा, ठीक है। वंडर्ड यानी कि इधर उधर कहीं भी भटक न देना, here and there, वो इधर उधर कहीं भी भटकता रहा या फिर घूमता रहा। ऑन द वे, रास्ते में, ही सा अ पपेट शॉप, उसने एक पपेट शॉप देखी। पपेट शॉप यानी कि जो वो खुद था ना पपेट, बट वो क्या हुआ, वो अलाइव हो गया था, तो उसने एक पपेट की शॉ देखी, पपेट शो देखा उसने। ही इवन डांस, ही उसने इवन डांस, डांस शुरू किया विद द पपेट्स, जो और पपेट्स थे उसने उनके साथ में डांस करना शुरू किया। बिफोर, उससे पहले ही वेंट बैक होम, वह घर जाता उससे पहले उसने पपेट्स के साथ में जो है वहां पर डांस करना शुरू कर दिया। आगे चैप्टर को हम रीड करेंगे क्योंकि चैप्टर काफ़ी ज़्यादा बड़ा है, तो हम लोग क्या करेंगे, इसको दो पार्ट्स में मैं आपके साथ में इसको शेयर करूंगी, जिससे कि हम इजीली इस चैप्टर को समझ सकें, राइट।
नेक्स्ट डे, अगले दिन, Pinocchio's father gave him some gold coins and said, अगले दिन क्या करा Pinocchio फादर, Pinocchio के फादर कौन थे, ये चीज ध्यान रखने वाली है। क्यों है? क्योंकि जब आपको क्वेश्चन पूछा जाएगा कि Pinocchio के फादर का नाम बताओ तो वो कौन थे, गैपेटो थे, जिनको हम शॉर्ट में क्या बोलते हैं, गैप। गैप ने क्या किया, give him some gold coins, उसको कुछ गोल्ड, गोल्ड के कॉइन्स दिए, कुछ कॉइन के गोल्ड के जो है उसको सिक्के दिए। एंड सेड, और कहा, टेक these, take यानी कि लो, दीज यानी कि इन्हें लो, Pinocchio इन कॉइन्स को लो, इन गोल्ड कॉइन्स को लो। Go to book shop, book shop पर जाओ, एंड और buy a book for school, और एक किताब खरीदो, एक बुक खरीदो फॉर स्कूल, विद्यालय के लिए या फिर स्कूल के लिए एक किताब खरीदो। Naughty Pinocchio took the money and went out. Naughty Pinocchio ने क्या करा, मनी को ले लिया, पैसों को ले लिया, एंड वेंट आउट, और वो चला गया, बाहर निकल गया, ठीक है। ऑन द वे, रास्ते में, ही met a cunning cat and a sly fox. Cunning का मतलब क्या होता है, कनिंग का मतलब होता है चतुर, चालाक। एक चतुर चालाक बिल्ली से मिला, एंड स्ले फॉक्स, और स्ले फॉक्स से मिला। ही दे सेड, उन्होंने जो है उससे कहा, किससे कहा, Pinocchio से कहा, ठीक है। हमारे क्वेश्चन में ये भी आता है ना, हु सेड टू हुम, तो उसके अंदर ये चीज आपको ध्यान रखनी है कि क्या कहा, if you plant the coins under a tree in the orchard you will get a hundred tomorrow. If you plant, अगर तुम लगाते हो, ठीक है, प्लांट करना क्या था, जैसे जैसे पौधे लगाना, तो इफ यू प्लांट, अगर आप लगाते हो द कॉइन्स, इन सिक्कों को, under the tree, under tree यानी कि एक पेड़ के नीचे लगाते हो, in the, in our orchard, जो उनका ऑर्चार्ड था, ऑर्चार्ड मतलब क्या होता है, एक गार्डन जिसमें फ्रूट के ट्रीज होते हैं, ठीक है, एक गार्डन जिसमें फ्रूट के ट्रीज होते हैं उसको हम ऑर्चार्ड बोलते हैं। अगर उसमें लगाओगे तो you will get a hundred tomorrow, तो तुम्हें जो है इसके एक जो गोल्ड कॉइन है उसके हंड्रेड गोल्ड, गोल्ड कॉइन्स मिलेंगे कल। ये चीज किसने कही, ये कैट और स्लाइड फॉक्स जो था उसने कही। So Pinocchio planted the coins, Pinocchio ने क्या किया, प्ला-, जो कॉइन्स थे उनको प्लांट कर दिया, उनको वहां पर बो दिया, उनको वहां पर लगा दिया, ठीक है। व्हेन, जब Pinocchio लेफ्ट, Pinocchio वहां से चला गया, the cat and the fox took the coins and ran away. जो, अ, कैट थी एंड द फॉक्स, और जो फॉक्स थी, जो लोमड़ी थी, टुक द कॉइन्स, उन्होंने उन कॉइन्स को, उन सिक्कों को ले लिया एंड रैन अवे, और वो वहां से चले गए, वहां से भाग गए, ठीक है। रैन अवे यानी कि भाग गए या दूर चले गए।
नेक्स्ट मॉर्निंग अगले दिन Pinocchio went to the tree, वो उस ट्री के पास गया। हाउएवर, हालांकि, देयर वाज नथिंग देयर, वहां पर कुछ भी नहीं था। Pinocchio अगले दिन वहां पर गया लेकिन वहां पर तो कुछ भी नहीं था। Pinocchio बिगिन टू वीप, उसने क्या करा, उसने रोना शुरू कर दिया। इस चैप्टर के अंदर यानी कि अभी तक हमने जो दो मेन वर्ड्स देखे हैं क्या है, फर्स्ट हमारा कनिंग, कनिंग मीन्स होता है डिसऑनेस्ट, एंड ऑर्चार्ड यानी कि a garden of fruit trees. Orchard को हम क्या बोलते हैं, a garden of fruit trees. I hope ये जो टॉपिक है आपको पसंद आया होगा। चैप्टर कंप्लीट नहीं हुआ है अभी, देखिए ये वाला पेज हमारा पूरा बचा हुआ है, यानी कि और ये वाला पेज पूरा बचा हुआ है, इसको भी मैं आपको रीड करवाऊंगी। आपको ये स्टोरी कैसी लगी प्लीज़ मुझे ज़रूर बताइएगा कमेंट बॉक्स के अंदर। अगर आप चाहते हैं और भी कोई क्वेश्चन या चैप्टर मैं आपके साथ में शेयर करूँ, आप मुझे बता सकते हैं। ये क्लास थ्री का चैप्टर नंबर वन है, हो सकता है आपके पास जो बुक है वो किसी और क्लास में या फिर किसी और नंबर पर ये वाला चैप्टर हो। इसकी रीडिंग आपको कैसी लगी है प्लीज़ मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। Thanks for watching.